पैसों से जुड़े मामलों में ज्यादातर लोगों को कई अहम जानकारियां नहीं होती। इनमें से ही एक जरूरी चीज है सिबिल स्कोर। सिबिल स्कोर आपकी वित्तीय सेहत और कर्ज से जुड़ा एक अहम स्कोर होता है, लेकिन कई लोगों को इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं होती। इतना ही नहीं, लोगों में सिबिल स्कोर को लेकर कई तरह के भ्रम या कहे मिथ भी होते हैं। बिज मनी के इस एपिसोड में हम सिबिल स्कोर से जुड़े ऐसे ही मिथकों को दूर करने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज मनी और मैं हूं श्रेया ठाकुर। पहले तो ये समझ लीजिए कि आखिर सिबिल स्कोर होता क्या है। दरअसल सिबिल या Credit Score आपके कर्ज लेने की हैसियत को बताता है। इससे बैंकों के लिए ये आसान हो जाता है कि उनके लिए आपको कर्ज देना कितना सुरक्षित है। ये एक दस्तावेज होता है जिसमें आपके लिए एक कर्ज, उन पर क्या कोई डिफॉल्ट किया गया है जैसे फैक्टर्स के साथ आपको स्कोर दिया जाता है। ये स्कोर 300 से लेकर 900 तक का जाता है। जितना ज्यादा आपका सिबिल स्कोर, आपको कर्ज मिलने के उतने ही आसार। ऊंचे स्कोर का फायदा ये भी होता है कि बैंक आपको कम रेट पर कर्ज देते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं सिबिल स्कोर से जुड़े मिथकों के बारे में। पहला मिथ तो ये है कि सिबिल स्कोर से केवल बैंकों और फिनटेक को ही मदद मिलती है। ये मिथ गलत है। सिर्फ बैंकों को ही नहीं, आपको भी सिबिल स्कोर से फायदा होता है। आपको अपनी कर्ज लेने की हैसियत पता चलती है। अगर आपका सिबिल स्कोर कम है तो आप इसे दुरुस्त कर सकते हैं और इस तरह से अगर आने वाले दिनों में लोन लेना हो तो ये स्कोर आपकी हेल्प करता है। एक मिथ ये है कि आपकी कमाई के साथ बढ़ता जाता है सिबिल स्कोर। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सिबिल स्कोर का आपकी आमदनी से कोई लेना देना नहीं है। आपकी क्रेडिट रिपोर्ट आपको कर्जों के इस्तेमाल और उन्हें चुकाने के हिसाब से तैयार की जाती है। तीसरा मिथ यह है कि कर्ज लेने में सिर्फ Credit Score ही जरूरी है। निश्चित तौर पर सिबिल स्कोर आपकी कर्ज लेने की हैसियत को बताता है और आपकी क्रेडिट हिस्ट्री इसमें दर्ज होती है, लेकिन आपको कर्ज मिलने में ये अकेला फैक्टर नहीं होता। आपकी लोन की एप्लीकेशन अच्छे Credit Score के बावजूद खारिज हो सकती है। आपको कर्ज देते वक्त बैंक आपके पास मौजूद संपत्तियां, इन्वेस्टमेंट, आपके कर्ज समेत कई फैक्टर्स पर गौर करते हैं और इसके बाद ही आपको उधारी मिलती है। एक मिथ ये भी है कि डेबिट कार्ड लेने से Credit Score को मजबूत किया जा सकता है। यहाँ आपको क्रेडिट और डेबिट कार्ड के फर्क को समझाना होगा। डेबिट कार्ड आपके बैंक खाते से पैसा निकालने या शॉपिंग में इस्तेमाल होने वाला कार्ड है। ये आपके पास मौजूद पैसे के लेन देन का जरिया होता है। दूसरी ओर अगर आपके पास पैसे नहीं भी हैं तब भी आप credit card इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके चुकाने के आपको तौर तरीके आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बनाते हैं। जाहिर है डेबिट कार्ड के साथ ऐसा नहीं होता, इसलिए ये मिथ पूरी तरह से गलत है।
एक मिथ ये भी है कि अगर कर्ज नहीं लिया तो रहेगा बढ़िया Credit Score. ऐसा भी सच नहीं है। जीरो क्रेडिट का मतलब ये नहीं कि आपका Credit Score बढ़िया रहेगा। दरअसल बैंक ये देखते हैं कि आपके लिए कर्ज क्या तय वक्त पर चुकाए गए हैं, क्या आपने अपने पेमेंट्स पर डिफॉल्ट तो नहीं किया है और आप अपने कर्जों को किस तरह से मैनेज करते हैं। ऐसे में अगर आपने कोई कर्ज नहीं लिया है तो ये एक तरह से रेड फ्लैग ही है। ज्यादातर लोगों को तो सिबिल स्कोर के बारे में तब तक खास जानकारी नहीं होती जब तक कि वे credit card या किसी लोन के लिए अप्लाई नहीं करते। Credit Score आपको ये भी बताता है कि आपका स्कोर क्यों लड़खड़ा रहा है। ऐसे में आप इसे दुरुस्त करने के लिए वक्त रहते कदम उठा सकते हैं। तो बिजमनी के इस एपिसोड में हमने आपको सिबिल स्कोर से जुड़े पांच मिथकों के बारे में बताया। अगले एपिसोड में आपके पैसे से जुड़ी कोई और अहम जानकारी लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए biztak.